All India unemployment youth struggle committee द्वारा अखिल भारतीय विरोध दिवस के अवसर पर आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी परीक्षाओं की विसंगतियों को दूर कर सभी पदों को जल्द भरने की मांग को लेकर तथा युवाओं और छात्रों पर बर्बरता पूर्वक हुए लाठीचार्ज के खिलाफ दुर्ग कचहरी चौक में विरोध प्रदर्शन कर अपर कलेक्टर को केंद्रीय रेल मंत्री भारत सरकार के नाम ज्ञापन सौंपा गया।
All India unemployment youth struggle committee के द्वारा अखिल भारतीय विरोध दिवस के अवसर पर आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी परीक्षाओं की विसंगतियों को दूर कर सभी पदों को जल्द से जल्द भरने की मांग को लेकर एवं युवाओं और छात्रों पर जो बर्बरता पूर्वक लाठीचार्ज किया गया, उसके खिलाफ दुर्ग कचहरी चौक में प्रदर्शन कर अपर कलेक्टर जागेश्वर कौशल को अश्विनी वैष्णव केंद्रीय रेल मंत्री भारत सरकार के नाम ज्ञापन सौंपा। इस मौके पर all India unemployed youth struggle committee के दुर्ग जिला प्रभारी पूजा सागर ने कहा कि आरआरबी, एनटीपीसी एवं ग्रुप डी के लगभग डेढ़ लाख पदों के लिए जनवरी 2019 में वैकेंसीज निकाली गई थी। 2021 में एनटीपीसी के पैंतीस हजार दो सौ सतहत्तर पदों की परीक्षा ली गई, जिसका परिणाम जनवरी 2022 में घोषित भी किया गया, लेकिन परीक्षा परिणाम को लेकर काफी संख्या में छात्रों की तरफ से सवाल आए, जिसका समाधान तुरंत किया जाना था। साथ ही साथ ग्रुप डी के एक लाख पच्चीस हजार पदों के लिए एक ही परीक्षा होती थी, लेकिन उसे दो कर दिया गया, जिसके कारण छात्रों का गुस्सा फूट पड़ा है। पहले आंदोलनकारी छात्र शांतिपूर्वक अपनी मांग उठाते रहे, लेकिन सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला, जिससे युवा इस तरह के मजबूर हुए। जिस तरह से रेलवे परीक्षार्थियों पर पुलिस बल का प्रयोग किया गया, उन्हें लाठी डंडे और पत्थरों से मारा गया और आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए, जितनी निंदा की जाए कम है। यहाँ तक कि हॉस्टल के कमरों में घुसकर निर्दोष छात्रों को पीटा भी गया। वहीं कोरोना की आड़ में दो साल से नौकरी नहीं दी जा रही है। रेलवे एक समय सबसे ज्यादा तेईस लाख नौकरी देने वाली संस्था थी, परंतु आज मात्र बारह लाख के करीब पद रह गए हैं। रेलवे का निजीकरण भी किया जा रहा है, जिसके कारण बचे खुचे अवसर भी समाप्त हो जाएंगे। रेलवे में भी ठेकेदारी प्रथा को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसके कारण स्थायी भर्ती नहीं की जा रही है। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।